उसमें इंहां मेरी बार एक्सेवाउर सैंद्र प्रिशितान में इससे डियो को राजिस्थान में नागरिक सेवन तक पहुंच भामा सहा योजना के संदर में DBT का पूरा नाम क्या है DBT का पूरा नाम होता है Direct Benefit Transfer सही जबाब में होगा B Direct Benefit Transfer RCT में आया हुआ कोस्चन है Question number next होगा 2 E PDS प्रणाली के संदर में FPS का पूरा नाम क्या है आया हुआ exam में कोस्चन है और इसका सही जबाब होगा Fair Price Shop B सही जबाब होगा Question number 3 होगा आधार कार संक्या में कितने अंक सामिल होते है D 12 होते है 12 आधार कार के जो अंक होते है वो 12 अंक का होता है Question number next होगा एक सामान्य बीमारी की तहद BSBY के तहद बीमार आसी क्या है A सही जबाब होगा 30 हजार Question number next की अगर बात करें SSO सुविदा का मुख्य लाब क्या है SSO के मुख्य सुविदा का लाब है Single log in interface है सही जबाब होगा Better transparency है Better accountability है तो सही जबाब होगा All of about D सही जबाब होगा SSO का पूरा नाम क्या आया है एक्जाम में question है Single sign on सही जबाब होगा D Question number seven है EPDES प्रनाली के संदर में BPL का पूरा नाम क्या होता है EPL का पूरा नाम होता है Blue poverty line RS7 में आया होगा question है B EPDES portal HTTP colon double slash food.r.raz.nic.in में कौन सी सुवदा उपलब नहीं है इसमें भामा साहों की लिस्ट नहीं होती है सही जबाब A होगा रासन कार्ड के वित्रण का पता भी होता है रासन कार्ड के आवदिन की स्थिति का ट्रेक भी करते हैं और FES यानिके fair price soft के लिस्ट भी होती है सही जबाब होगा A भामा साहक लिस्ट नहीं होती है सही जवाब है A question number next की बात करें EPDS के संदर में MSP का पूरा नाम किया है MSP का पूरा नाम होता है minimum support price सही जवाब होगा B minimum support price question number 10 होगा SSO single sign on का उद्देश से क्या है D सही जवाब होगा सहायता डेस्क लागत को कम करता है ग्राहक संतुष्टी को बहतर मनाता है और उत्पादक्ता बढ़ा देता है सही जवाब होगा question number next होगा ग्यारा भामा साह कार्ड है तू पंजी करन किस माध्यम से किया जा सकता है C सही जवाब होगा भामा साह की वेवसाइड से और इमित्र की उसक से दोनों से किया जा सकता है सही जवाब है C A और B दोनो question number next होगा 12 SSO के माध्यम से नागरी किन सुवदाओं का लाब ले सकते है B सही जवाब होगा digital government service question number next होगा 13 इन में से कौन सी सुवदा SSO लोग इन में उपलब नहीं है सही जवाब होगा सही जवाब इसका होगा आपका B सही जवाब होगा यहाँ पर mutual fund investment क्योंकि SSO में mutual fund investment नहीं होता है रोजगार का registration भी कर सकते हो electricity bill पानी भर सकते हो application for domicile certificate भी बना सकते हो मुझ लिवास लेकिन यह भी mutual fund नहीं है question number 14 राज्य सरकार का कौन सा विवाग EPDES portal संचालित करता है food and civil supply department सही जवाब इस होगा और इस exam का last and second last question नागरिक online माध्यम से रोजगार के लिए कैसे पंजिगर्ण कर सकते है यह होगा C सही जवाब होगा रोजगार की website से कर सकते है C सही जवाब होगा A और B दोनों आप इमित्र से भी रोजगार के लिए पंजिगर्ण registration कर सकते हैं और रोजगार विवाग की website से भी कर सकते है C सही जवाब होगा question number होगा next 16 SSO के तहत एक नागरिक पंजिगर्ण कैसे कर सकता है सही जवाब होगा C सही जवाब है इसमें होगा आपका उपरोग सभी भामा आधार कार्ड के नंबर से और भामा सा के गिर्मांग से हो सकता है तो इस तरीके से हमने इस lesson में 16 question किये हैं और 16 question में से आपको लगवग एक से दो question आने वाले है और यह important ही very very important थे और मिलते हैं next video के साथ यदि next video आपको चाहिए तो चैनल को subscribe करें like, comment, share करें मिलते हैं next 9 number की video के साथ तब तक के लिए जय हिंज जय भारत